दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नई video में नए टॉपिक के साथ। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करेंगे pm kisaan samman nidhi yojna के बारे में। दोस्तों, अगर आप भी जो है pm kisaan samman nidhi yojna के सदस्य हैं या फिर आपके परिवार में कोई भी pm kisan samman nidhi yojna का सदस्य है, तो आज की इस video के अंदर आपको उसी के बारे में मिलेगी जानकारी। अगर आप जो है pm kisan samman nidhi yojna का स्टेटस चेक करना चाहते हैं, जैसे कि उसमें पैसा कब कब आ रहा है और, और उसमें जो पैसा आ रहा है वो कौन से अकाउंट में आ रहा है, या फिर जो है आधार कार्ड लिंक करवाया था आपने वो लिंक हुआ या नहीं हुआ, सारी की सारी जानकारी आप अपना पूरा प्रोफाइल, आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो है फाइंड आउट कर सकते हैं। कैसा करना होगा चलिए दोस्तों मैं आपको लाइव प्रोसेस करके दिखाता हूं। एंड दोस्तों, अगर उसमें जो अकाउंट नंबर शो कर रहा है वो आपका नहीं है और अगर आप उसे चेंज करना चाहते हैं तो उसका भी प्रोसेस मैं आपको बताऊँगा किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। ये रहा स्क्रीनशॉट, इस video के माध्यम से आप जो है प्रोसेस फॉलो करके अपना बैंक अकाउंट अपडेट करवा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों आप सभी को सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर के अंदर कोई सा भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। मैं जो है अपना गूगल ब्राउज़र ओपन कर ले रहा हूँ। आप गूगल, क्रोम, मोजिला कोई सा भी जो भी ब्राउज़र आपके पास अवेलेबल हो वो ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने जो है सर्च का पेज आ जाएगा। यहाँ पर जो है आपको सर्च कर लेना है pm kisaan. सर्च कर ले रहा हूँ pm kisaan, ये टाइप कर लेना है और आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सर्च पे क्लिक करते हैं दोस्तों, सबसे पहला ही ऑप्शन जो है ऑफिशियल वेबसाइट आ जाती है pm kisan samman nidhi yojna की, P M Kisan dot G O V dot in, जिसका लिंक आपको video का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ आप डिस्प्ले पे भी देख सकते हैं। तो दोस्तों कंप्यूटर या मोबाइल किसी में भी खोल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुलेगा, आपको जो है ऑफिशियल वेबसाइट दिख जाएगी और नीचे की तरफ आ जाना है और कंप्यूटर में जो है सीधे हाथ की तरफ शो हो जाता है ये वाला ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे आना है आपको। तो यहाँ पर जो है फॉर्मर कॉर्नर वाला ऑप्शन देख लेना है जहाँ भी आपको दिखे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आना है आपको इस वाले ऑप्शन में beneficiary status, ये वाला ऑप्शन में राउंड ऑफ करके दिखा दे रहा हूँ beneficiary status, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर जो है आप सर्च बाय, सर्च बाय में मोबाइल नंबर सर्च कर सकते हैं। मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको जो रजिस्टर्ड नंबर है आपका आधार कार्ड से लिंक है और किसान सम्मान निधि योजना से लिंक है, दोनों सेम ही होते हैं। तो वो वाला नंबर यहाँ पर आपको फिल कर देना है और ये जो नीचे कैप्चा कोड दिख रहा है वो फिल कर देना है। फिल करने का दोस्तों गेट डेटा पे चेंज क्लिक कर देना है। अगर दोस्तों, अ, कैप्चा कोड समझ में ना आए तो आप एरो के निशान से चेंज भी कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं होगा तो इस तरीके से नीचे एरर आ जाएगा not registered in portal, और आपका रजिस्टर्ड होगा तो शो हो जाएगा। तो हम जो है रजिस्टर्ड नंबर डाल दे रहे हैं दोबारा से चेंज करके, क्योंकि हो सकता है गलत टाइप हो गया हो, तो आप एक बार फिर से च-, टाइप कर लेंगे। और यहाँ जो आँख का निशान है उस पर क्लिक करके दोस्तों आप ये भी देख सकते हैं कि आप नंबर जो टाइप कर रहे हैं वो कौन सा टाइप कर रहे हैं। तो इससे क्या है, गलत टाइप नहीं होगा। मैंने इसे हाइड कर रखा है उसके बाद गेट डाटा वाला ऑप्शन देख रहे हैं आप, इस पर क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक कर देते हैं दोस्तों, सारी ए टू जेड इन्फॉर्मेशन दिख जाएगी। सबसे पहले जो है आपको फार्मर का नाम दिख जाएगा ऊपर, फिर फादर नेम, अकाउंट नंबर, ये सब एन ए दिखा रहा है और अपडेट भी हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे की तरफ आ जाएंगे तो पेमेंट मोड आधार होता है। यहाँ पर जो है आप स्टेटस में देखेंगे पेमेंट स्टेटस, बैंक का नाम दिखाया जाएगा, क्रेडिट अकाउंट यानी कि अकाउंट के लास्ट के चार डिजिट दिखाए जाएंगे, यूटीआर नंबर के चार डिजिट दिखाए जाएंगे, क्रेडिट डेट यानी कि किस दिन डेट है वो भी दिखाया जाएगा आपको, और जो है लास्ट के चार अकाउंट दिखाए जाएंगे। यहाँ पर जो है सिक्स्थ और सेवन्थ instalment में आप देख सकते हैं दोस्तों, सिक्स्थ में अलग अकाउंट है लास्ट का फोर डिजिट और सेवन्थ में अलग अकाउंट है लास्ट का फोर डिजिट। तो दोस्तों यही चीज़ मैं आपको बता रहा था कि अगर बाई चांस कभी-कभी क्या होता है, आधार कार्ड से जो है दूसरा अकाउंट लिंक हो जाता है ऑटोमेटिक, तो दूसरे अकाउंट में आने लगते हैं पैसे। तो इस तरीके से आप जो है चेक कर सकते हैं कि कहीं दूसरे अकाउंट में तो पैसे नहीं चले गए। तो और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सारी instalment आपको दिखती रहेंगी, जैसे कि पहले, दूसरी, तीसरी, चौथी, पाँचवीं, छठी, सातवीं, और जैसे जैसे पैसे आते रहेंगे instalment का जो है कॉलम बढ़ता रहेगा ऑटोमेटिक। और अगर पेंडिंग होगा या ट्रांजैक्शन फेल होगा तो ये नीचे आ जाएगा, ट्रांजैक्शन फेल्ड का रीज़न भी आएगा, एफटीओ रीज़न भी आएगा, और सारी चीज़ें आपके यहाँ पर जो है इस चीज़ से आप चेक कर सकते हैं। ए टू जेड सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आप निकाल सकते हैं यहाँ से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है ये मेन पेज है, यहाँ पर आपको जो है आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको दिख जाएगा एक्टिवेट है या नहीं है एक्टिवेट, आपका स्टेटस, आपका जो है रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो भी दिख जाएगा, farmer status record has been accepted, आपका गांव का नाम, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिख जाएंगी। और PFMS response date, पहली किस्त जो है कब आई थी वो भी दिख जाएगा, लास्ट किस्त कब आई थी वो भी दिख जाएगा। सारी की सारी जानकारी आप यहाँ से इस तरीके से निकाल सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं अगली video में न्यू टॉपिक के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।